नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी लोगों का तैयारी कर लो शेनल में दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे प्रक्टिस सेट की तो ये UGC NET से संबंदित प्रक्टिस सेट है practice set तीन है इससे पहले हमने एक और दो practice set देखे थे अगर आपने उन्हें नहीं देखा है तो वीडियो के description में link दी हुई है वहाँ जाकर आप उन्हें देख सकते हैं और दोस्तों अगर आप इस channel पर नए है या अभी तक आपने इस channel को subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले मैं कहूँगा आप channel को subscribe कर लें बेल आइकन प्रेस कर लें और कम से कम एक बार तो जरूर channel के playlist में जाएं वहाँ पे बहुत सारी वीडियो और playlist दी हुई है पहला प्रशन है रचना काल की द्रश्टी से निमनलिखित कवियों का सही अनुकरम है ये प्रशन पूछा गया था दिसंबर 2019 में आप्शन है A केशवदास बिहारी भूशन सेनापती आप्शन B सेनापती केशवदास बिहारी भूशन आप्शन C भूशन केशवदास सेनापती बिहारी या फिर आप्शन D केशवदास सेनापती भूशन बिहारी तो सही उत्तर इसमें से कौन सा है? सही उत्तर है option A. केशवदास बिहारी भूशन सेनापती अनुक्रम दिया हुआ है पहले है केशवदास 1555 इस्वी, सेनापती 1589 इस्वी, बिहारी 1595 इस्वी और भूशन 1613 इस्वी प्रश्न है जन्मकाल के अनुसार निम्नलिकित रचनाकारों का सही अनुक्रम है यह प्रश्न पूछा गया था जून 2019 में option है पहला A. केशवदास बिहारी मतिराम घनानंद B. बिहारी केशवदास घनानंद मतिराम C. केशवदास मतिराम घनानंद बिहारी या फिर ओप्शन D घनानंद बिहारी केशवदास मती राम तो सही जवाब कौन सा है सही उत्तर है ओप्शन A केशवदास बिहारी मती राम घनानंद अनुक्रम है पहला केशवदास 1555 इस्वी बिहारी 1595 इस्वी मती राम 1617 इस्वी और घनानंद 1689 इस्वी प्रशन है जन्मकाल के आधार पर निम्नलिखित रीती गरंथ कारों का सही अनुक्रम है ये प्रशन जून 2018 में पूछा गया है ओप्शन है A सूरती मिश्र देव भूशन जस्वंत सिंग B भूशन जस्वंत सिंग देव सूरती मिश्र C भूशन देव सूरती मिश्र जस्वंत सिंग या फिर ओप्शन D देव सूरती मिश्र भूशन जस्वंत सिंग सही उत्तर है option B भूशन जस्वंत सिंग देव सूरती मिश्रुम अनुक्रम है पहला option दिया हुआ है भूशन 1613 इस्वी जस्वंत सिंग 1627 इस्वी देव 1673 इस्वी और सूरती मिश्रुम प्रशन है रचना काल के अनुसार निम्न लिखित कवियों का सही अनुक्रम क्या है जून 2017 में पूचा गया प्रशन है option है a भिखारी दास चिंता मनी देव जस्वंत सिंग चिंता मनी देव भिखारी दास जस्वंत सिंग औप्शन C जस्वंत सिंग चिंता मनी देव भिखारी दास या फिर option D सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर है अनुक्रम है चिंतामणी 1609 इस्वी जस्वंत सिंग 1627 इस्वी देव 1673 इस्वी और भिखारी दास 1725 इस्वी प्रश्ण है जन्मकाल के आधार पर निम्नलिखित रचनाकारों का सही अनुक्रम क्या है? जून 2016 में पूछा गया प्रश्ण है आप्शन है A. भूशन चिंतामणी केशवदास सेनापती B. सेनापती भूशन केशवदास चिंतामणी C. केशवदास सेनापती चिंतामणी भूशन या फिर ओप्शन D. सेनापती केशवदास भूशन चिंतामणी कौन सहो होगा सही? सही उत्तर है ओप्शन C. केशवदास सेनापती चिंतामणी और भूशन अगला प्रशन है जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम क्या है? जून 2016 में पूछा जाने वाला ये प्रशन है option है a. बिहारी देव भिखारी दास पदमाकर b. देव भिखारी पदमाकर भिखारी दास option c. भिखारी दास देव भिखारी पदमाकर या फिर option d. भिखारी दास भिखारी देव पदमाकर सही उत्तर है ओप्षन ए बिहारी देव भिखारी दास पदमाकर अनुक्रम है बिहारी 1595 इस्वी देव 1673 इस्वी भिखारी दास 1725 इस्वी और पदमाकर 1753 इस्वी अगला प्रशन है जन्मकाल की द्रश्टी से निम्नलिखित रचना कारों का सही अनुक्रम क्या है दिसंबर 2015 में पूछा जाने वाला ये प्रशन है ओप्षन है चिंतामणी बिहारी घनानन्द मतिराम बिहारी चिंतामणी मतिराम घनानन्द सी मतिराम बिहारी घनानन्द चिंतामणी ओप्षन डी बिहारी घनानन्द मतिराम चिंतामणी तो बताएं सही उत्तर क्या होगा सही उत्तर है ओप्षन डी बिहारी चिंतामणी मतिराम घनानन्द अनुक्रम है बिहारी 1595 इस्वी, चिंदामणी 1609 इस्वी, मतिराम 1617 इस्वी और घनानंद 1689 इस्वी प्रश्ण है रचना काल की द्रश्टी से निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम क्या है? या प्रश्ण दिसंबर 2016 में पूछा गया प्रश्ण है आप्शन है A. आलम घनानंद ठाकुर द्विजदेव B. घनानंद ठाकुर आलम द्विजदेव C. आलम ठाकुर घनानंद द्विजदेव या फिर आप्शन D. द्विजदेव घनानंद आलम ठाकुर सही उत्तर का चैन करिए बताएं तो सही उत्तर है option A आलम घनानंद ठाकुर द्विजदेव अनुक्रम दिया हुआ है पहला आलम 1583 इस्वी घनानंद 1689 इस्वी ठाकुर 1766 इस्वी और द्विजदेव उन्नीस्वी शती प्रश्ण है जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम क्या है प्रश्ण पूछा गया है दिसंबर 2014 में ओप्शन है ए बिहारी चिंतामणी भूशन मतिराम बी चिंतामणी मतिराम बिहारी भूशन सी चिंतामणी मतिराम भूशन बिहारी या फिर ओप्शन डी भूशन मतिराम चिंतामणी बिहारी सही उत्तर यहाँ पे दिया हुआ है सही उत्तर है ओप्शन ए बिहारी, चिंतामणी, भूशन, मतीराम अनुक्रम है बिहारी 1595 इस्वी, चिंतामणी 1609 इस्वी, भूशन 1613 इस्वी और मतीराम 1617 इस्वी प्रशन है निमनलिखित कवियों का सही क्रम क्या है दिसम्बर 2012 में पूछा गया प्रशन है, ओप्शन है सही उत्तर है option D केशवदास बिहारी चिन्तामणी और पदमाकर अनुक्रम है केशवदास पंद्रासो पश्पन इस्वी बिहारी पंद्रासो पंचानवे इस्वी चिन्तामणी 1609 इस्वी और पदमाकर 1713 इस्वी नेक्ष्ट प्रश्ण है कवियों का सही अनुक्रम बताईए दिसंबर 2011 में पूछा गया प्रश्ण है option A द्विजदेव केशवदास विद्यापती रस्खान B विद्यापती द्विजदेव रस्खान केशवदास option C विद्यापती रस्खान केशवदास द्विजदेव या फिर option D रस्खान विद्यापती केशवदास द्विजदेव सही उत्तर बताएं तो सही उत्तर है Option C विद्यापती, रस्खान, केशवदास, द्विजदेव विद्यापती, 1350 इस्वी रस्खान, 1548 इस्वी केशवदास, 1555 इस्वी और द्विजदेव, 19 इस्वी शती रश्न है इन कवियों में सही कालकरम का निर्देश कीजिए दिसंबर 2004 में पूछा गया प्रशन है option है A. चिंतामणी केशवदास मतीराम पदमाकर B. मतीराम पदमाकर चिंतामणी केशवदास option C. पदमाकर केशवदास मतीराम चिंतामणी या फिर ओप्शन D केशवदास चिंतामणी मतिराम पदमाकर सही उत्तर है ओप्शन D केशवदास चिंतामणी मतिराम और पदमाकर अगला प्रशन है जन्मकाल जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित रचनाकारों का सही अनुकरम क्या है जून 2019 में पूछा गया प्रशन है आप्शन है जैसी सूरदास तुलसी दास रहीम बी सूरदास तुलसी जैसी रहीम सी सूरदास जैसी तुलसी रहीम या फिर आप्शन D जैसी तुलसी रहीम सूरदास कौन सा आप्शन सही है सही उत्तर है आप्शन सी सूरदास जैसी तुलसी रहीम अनुक्रम है सूरदास 1478 इस्वी, जैसी 1492 इस्वी, तुलसीदास 1532 इस्वी और रहीम 1556 इस्वी प्रश्न है काल क्रम के अनुसार निम्नलिखित आचारियों का सही अनुक्रम है दिसंबर 2018 में पूछा गया प्रश्न है आप्शन है ए रामानुजाचारे मद्धवाचारे निम्बारकाचारे वल्लभाचारे बी मद्धवाचारे रामानुजाचारे वल्लभाचारे निम्बारकाचारे सी निम्बारकाचारे मद्धवाचारे रामानुजाचारे वल्लभाचारे या फिर option D रामानुजा चारे, मद्ध्वा चारे, निम्बारका चारे, वल्लभा चारे सही उत्तर है option A A और D यहां पे सही है रामानुजा चारे, मद्ध्वा चारे, निम्बारका चारे, वल्लभा चारे अनुकरम है रामानुजा चारे प्रशन है भक्त माल में दिये गए रामा नंद के प्रथम चारे शिष्षियों का सही अनुकरम क्या है? जून 2017 में पूछा गया प्रशन है आप्शन है अगला प्रशन है आचार्य हजारी प्रसाद दिवेदी के अनुसार निमलिखित संपरदायों का सही अनुकरम है जून 2017 में पूछा गया प्रशन है आप्शन है श्री संपरदायों का सही है तो दोस्तों यह थे आजके प्रिक्टिस सेट तो आप भी जवाब देते रहें कमेंड करते रहें कोई बाद कोई सुझाओ कोई समस्या है तो उसे भी बताते रहें हमारे याँ social network भी दिये हुए है तो वहाँ जाकर भी आप message कर सकते हैं और कोई समस्या है तो बताते रहें इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में